Ranbir Kapoor बंदे में टैलेंट तो है, लेकिन थिएटर में फिल्में चलाना बाएं हाथ का खेल नहीं। टोटल 18 फिल्मों के साथ इनका कनेक्शन है। सबसे कम collection Rocket Singh only 33 crore at box office और सबसे ज्यादा संजू पूरी दुनिया में टोटल 600 करोड़। मैथ्स पे गए तो 18 में से 9 फिल्में फ्लॉप और बाकी आधी 9 हो गई सुपरहिट, बोले तो 50-50। तो अब मुद्दे की बात, Ranbir Kapoor की फिल्में खराब हैं या फिर उनकी किस्मत। पांच पॉइंट्स बताती हूँ जिसके बाद रणबीर Hero है या Zero, फैसला आप खुद कर लेना। रणबीर इकलौते ऐसे Hero हैं जिनकी फिल्में थिएटर से उतरने के बाद सुपरहिट होती हैं। तमाशा, रॉकेट सिंह या वेकअप सिड तीनों एग्जाम्पल हैं। स्क्रिप्ट सिलेक्शन बहुत जबरदस्त है, रोमांस, एक्शन, मोटिवेशन, थ्रिलर किसी भी सब्जेक्ट में फिट हो जाना। पहली फिल्म सावरिया का Box Office पर पिटना, लेकिन उसी फिल्म के लिए बेस्ट एक्टर का फिल्म फेयर जीतना। रणबीर की एक्टिंग स्किल्स हमेशा नेपोटिज्म पे भारी पड़ती हैं। बाकी एक्टर्स जहां हाई बजट फिल्मों का पीछा करते हैं, वेकअप सिड तेरह, रॉकेट सिंह सोलह करोड़, बजट नहीं रणबीर की फिल्मों का असली Hero कंटेंट होता है। कुछ एक्टर्स मीडिया पीआर से एवरेज फिल्मों को सुपरहिट बनाते हैं। उल्टा क्रिटिक्स का इनकी अच्छी फिल्मों को जबरदस्ती बुरा बनाने के बावजूद रणबीर वो स्पेशल एक्टर हैं जो फिल्म चले न चले फैंस हमेशा इनके साथ खड़े हैं।